हे फूडीज़, आज फिर से आपके लिए लेके आई हूँ बेकरी में मिलने वाली बंस की रेसिपी। ये है Cream Buns, जो I think हम सबके फेवरेट है। इसमें अंडा नहीं है, फिर भी Bread बहुत ही सॉफ्ट बनी है। मैं आपको सिखाऊंगी कि एग के बगैर आप Bread कैसे घर पे बनाएं और साथ में सिखाऊंगी कि इसकी क्रीम भी कैसे घर पे बनती है। बहुत ही सॉफ्ट Bread है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अपने बच्चों के लिए। ये देखिए, काफ़ी सॉफ्ट Bread है और Bread बनाना काफ़ी इजी है। ये इसकी क्रीम है, जो इसकी भी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। रिटर्न रेसिपी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए Bread बनाना शुरू करते हैं। एक छोटा कप ले लिया है और मैंने इसमें डाल दिया एक कप Maida, एक टीस्पून चीनी और स्वाद अनुसार नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। ये जितना मेजरमेंट मैंने लिया है उसमें से करीबन तीन Cream Buns बनेंगे और उसी के मेजरमेंट से मैं आपको क्रीम भी बनाना सिखाऊंगी। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम एक टीस्पून इंस्टेंट yeast. ये मार्केट में बहुत ही इजीली अवेलेबल होती है। अब मैंने ले लिया है दूध। ये देखिए, Bread बनाते समय दूध इस तरह से देखा जाता है। अगर आपकी उंगली में बहुत ही गर्म नहीं लग रहा है तो बस उसी यानी वार्म मिल्क आपको लेना है, हॉट मिल्क नहीं। एक बड़ा चम्मच जितना oil और तीन बड़े चम्मच जितना मैंने इसमें दूध डाला है। ये देखिए, डो इस तरह का स्टिकी होना चाहिए, ऐसी कंसिस्टेंसी में। अब इसे किसी बेकिंग शीट के ऊपर ले लें और डो को हम नीड करेंगे करीबन पाँच से सात मिनट के लिए। ये करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हमारा Bread सॉफ्ट बने। बीच बीच में अगर बहुत चिपचिपा लगे तो आप थोड़ा सा Maida स्प्रिंकल कर सकते हैं और साथ में थोड़ा सा oil. करीबन दो बड़े चम्मच जितना इतने Bread में मैंने oil का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो butter का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे अच्छे से स्ट्रेच करते करते हमें नीड करना है ताकि हमारा Bread सॉफ्ट बने।
Bread बनाते समय सिर्फ कुछ ही चीज़ों का ध्यान रखना है और वो है कि Bread को अच्छे से नीड करना है और डो को अच्छे से फर्मेंट होने देना है दो बार। पहले हम डो को फर्मेंट करेंगे ये नीडिंग के बाद, इसके बाद जो भी शेप्स है बन के या कुछ भी Bread का, उसके बाद भी हमें इसे अच्छे से फर्मेंट होने देना है बस। और आपकी Bread वाकई में बिल्कुल बेकरी जैसी बनेगी, बहुत ही सॉफ्ट।
तो ये देखिए इस तरह से नीड करना है अच्छे से। और मैं पहले ही बता दूँ, ये क्लिप मेरे ही वीडियो की है, नहीं तो कुछ लोग बोलेंगे कि ये अभी हाथ में बैंगल कैसे आ गया। तो ये लीजिए, डो हमारा जब अच्छे से नीड हो जाए तो उसी बर्तन में यानी इसी बोल में हल्का सा ग्रीस करके डो के ऊपर भी हल्का सा हमें oil ग्रीस करना है ताकि हमारा डो हार्ड ना हो जाए ऊपर से। इस
बोल को इस तरह से क्लिंग रैप या किसी भी कपड़े से हम ढक के करीबन एक डेढ़ घंटे के लिए किसी गर्म जगह पे छोड़ सकते हैं। अगर आपके पास कोई गर्म जगह ऐसा नहीं है जहाँ डो आपका डबल हो जाए यानी फूल है, तो आप बंद अवन में भी इसे रख सकते हैं। बस ध्यान देना है कि कहीं बहुत गर्मी हो वहाँ इस वेसल को रख देना है। और ये देखिए मेरा डबल हो चुका है डो, करीबन एक घंटा और बीस मिनट लगी थी मुझे। ये देखिए डो अच्छे से फर्मेंट हो चुका है, डबल होना है बस। और इस तरह से फिर से हमें किसी प्लेटफॉर्म पे हल्का सा Maida छिड़क के इसे इस तरह से हमें नीड नहीं करना है, बस बहुत ही लाइट हैंड से ये देखिए इस तरह से कर देना है। और इतने मेजरमेंट से करीबन मैंने तीन बंस बनाए थे, तो मैंने तीन इस तरह के लोई बना ली। और इसे अब लाइट हैंड से हमें सिर्फ बेलना है। ध्यान रहे मैंने सिर्फ आटा अपने हाथ पे लिया है ताकि स्टिकीनेस नहीं रहे। और इस तरह से आटा ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो हमारा जो ये हम बन बनाएंगे वो सूखा सूखा हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा। और ये देखिए इसे इस तरह से बस रोल करना है, बहुत ही फिट करना है, बीच में गैप्स नहीं रहनी चाहिए। और इस तरह की एंड्स को दबाते हुए हम अच्छे से बंद कर देंगे। और ये एक लॉग हमारा बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए साइड से भी इस तरह से बस लॉक कर दीजिए, अच्छे से लॉक करना है ताकि ये अब सेकंड फर्मेंट के लिए हम रखेंगे प्रूफिंग के लिए, तब भी ये हमारा आटा खुल न जाए। ये देखिए इस तरह से रेडी हो चुके हैं मेरे तीनों। अब ये सेकंड भी इसी तरह से हम बनाएंगे। थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे हाथ पे और इस तरह से रोल कर देंगे। अनइवन होगा तो भी चलेगा। ये देखिए बस इतना ध्यान रखना है कि किसी तरह से बहुत, किसी तरफ से मोटा और किसी तरफ से एकदम पतला ना बेल लें आप। अच्छे से फिट रैप करना है। देखिए इस तरह से बीच में गैप्स रहेगी तो बन खुल जाएगा अंदर से। ये देखिए इस तरह से साइड्स को भी अच्छे से हम लॉक कर देंगे। और इसी तरह से मैंने तीन प्रिपेयर कर दिए हैं। ये देखिए, और अब इसे सेकंड प्रूफिंग के लिए करीबन आधा पौना घंटा फिर से इस तरह से ढक के किसी गर्म जगह पे हम रख देंगे।
और ये देखिए, आफ्टर फोर्टी मिनट्स ये मैंने ओपन किया है और इसके ऊपर ये बंस एगलेस है तो मैं इस पर सिर्फ milk वॉश कर रही हूँ। आप चाहे तो अंडा विस्क करके अच्छे से इसे भी ब्रश कर सकते हैं, या आप चाहे तो अंडा और milk दोनों मिक्स करके भी ले सकते हैं। ये करना नेसेसरी इसलिए है ताकि अवन में जाते ही ऊपर का हिस्सा ड्राई ना हो जाए, इसलिए, और इसमें एक अच्छी ब्राउन कोटिंग आ जाए bread की, तो ये प्रोसेस करना भी ज़रूरी है। इसे बेक किया है मैंने करीबन 160 डिग्री पे 28 मिनट्स के लिए। परफेक्ट मेजरमेंट है। मैं हमेशा bread या कुछ भी केक्स होता है वो 160 पे करती हूँ और कुकीज़ होती है वो 150 पे करती हूँ। और अब ये देखिए मैं क्रीम बना रही हूँ। परफेक्ट तीन बंस के लिए क्रीम आ, हमारी आ जाए और बिल्कुल भी वेस्ट ना हो, इसलिए मैंने एक बड़ा चम्मच amul butter लिया है और साथ में दो बड़े चम्मच sugar लिए। ये पीसी हुई चीनी है, इसमें बहुत सारे लम्स होते हैं, इसीलिए मैं इसे इस तरह से छान के ले रही हूँ। वन बाई टू। और बेकरी में जो बंस मिलते हैं उसमें मैंने देखा है कि हमेशा पिंक कलर की क्रीम होती है, तो मैंने डाल दिया है वन ड्रॉप, सिर्फ वन ड्रॉप भी बहुत हो गया था, <laughs> काफ़ी डार्क कलर आ गया था। One drop pink food gel colour. और इसे इस तरह की हैंड विस्कर से अच्छे से बीट करते रहिए, करीबन एक ही मिनट लगी थी और अच्छे से ये रेडी हो चुका है। ध्यान रहे हमें एकदम पिघला हुआ butter नहीं लेना है। अगर आपके पास butter नहीं है तो आप घी का इस्तेमाल इस रेसिपी में करिए और इनफैक्ट मुझे भी बताइए कि आपका ये क्रीम कैसा बना, मतलब टेस्ट में कैसा बना, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारी जगहों पे butter ऑब्वियसली बेकरी में कभी-कभी नहीं यूज़ करते क्योंकि चीज़ें दस बारह पंद्रह रुपये में मिल जाती है, तो अफोर्ड नहीं होता, तो ऑब्वियसली वो लोग घी का इस्तेमाल करते हैं। और ये देखिए मैंने अपनी क्रीम पाइपिंग बैग में भर ली है। पाइपिंग बैग से ही हमें बंस में अप्लाई करनी है। और ये लीजिए हमारे बंस भी रेडी हो चुके हैं। जैसे ये अवन से बाहर आए तो हमें बस गीला कपड़ा इस तरह से लगा देना है उसके ऊपर, ताकि ऊपर का हिस्सा थोड़ा सा सॉफ्ट ही रहे, हार्ड ना हो जाए। करीबन 20 मिनट के लिए ये करें। इसके बाद कपड़ा हटा दें। बंस अभी भी गर्म है तो इसके ऊपर oil या butter ब्रश कर ले, ताकि बेकरी में जो शाइन दिखती है ना हमें, वो इसी से होती है। जब बंस bread या कुछ भी गर्म होता है तो इसके ऊपर हल्का सा इस तरह से butter या तेल अप्लाई कर देते हैं। और फिर हमें लगानी है इस तरह से बीच में से स्लिट, पूरा कट नहीं करना है, बस थोड़ा सा बीच में से। और इसके अंदर ये देख ले, अभी ऐसे हम क्रीम्स भर देंगे।
तो कैसी लगी रेसिपी? है ना बिल्कुल बेकरी जैसे। और मान, लेकिन मानिए बहुत ही इजी है। मैं काफ़ी टाइम से बनाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन बीच में कुछ ना कुछ आ जाता है क्योंकि Bread बनाने के लिए हमें टाइम चाहिए होता है और किचन में ढेरों काम होते हैं। तो आज मैंने एक्चुअली बना ही दिए और आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आप भी मेरी रेसिपीज़ को ट्राई करते हैं तो कमेंट्स के ज़रिए मुझे बताइए आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है और आप अगर मेरी रेसिपी ट्राई करते हैं तो कितनी परफेक्ट बनी, क्योंकि वो रेसि वो कमेंट्स मुझे बहुत मज़ा देती है। आई I mean mean, मैं इंस्टाग्राम पे हमेशा लिखती भी हूँ जब लोग मुझे कमेंट करके बताते हैं। इनफैक्ट अभी जो मेरी एक शॉर्ट्स ज़्यादा देखी जाती है, सर्च में ज़्यादा आ रही है केक की, उस पर ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि मैम परफेक्टली केक बना, बहुत ही मज़ेदार बना, तो वो मुझे बहुत ही खुशी देती है।